ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS न्यूज़ में आपका स्वागत है। हमारा विशेष कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आज हम बात करेंगे रामप्रताप सिंह चौहान जी से, जो आगरा जिले के एत्मादपुर विधानसभा से भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं। विधायक जी, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
विधायक जी, आज के मौजूदा समय में आप गांव के विकास और गांव की स्थिति को किस तरह से लेते हैं?
नहीं नहीं, अभी गांव में बहुत काम करने की आवश्यकता है और मुझे लगता है कि पिछली सरकारों के समय पर जो गांव का विकास रुका था उसको योगी सरकार ने गति देने का काम किया है। और मुझे एक वर्ष का भी समय नहीं हुआ है प्रदेश की सरकार को, लेकिन एक वर्ष में अनेकों काम कराने का वहाँ प्रयास हुआ है, चाहे वो सड़क का हो, चाहे वो नाली का हो, चाहे विद्यालय का हो। और अभी जो आधुनिक युग की ओर युवा बढ़ रहा है, उनको सुख सुविधा देने का हो, तो इस ओर काफ़ी प्रयास है कि, कि किसान कैसे मजबूत हो और गांव का बच्चा कैसे आगे बढ़े, इसमें सरकार हमारी बहुत ज़्यादा प्रयास कर रही है।
अगर आगे बढ़ने की बात आती है तो इसमें सबसे पहले शिक्षा जरूरी होती है, लेकिन अगर गांव के लोगों की बात करें तो गांव के लोग ज़्यादातर उस तबके के नहीं होते कि वो पब्लिक स्कूलों में अपने बच्चे को भेज सकें। प्राइमरी स्कूल की हालत किसी से छुपी नहीं है, वहाँ पर अभी टीचरों की उतनी नियुक्ति नहीं हुई जितनी होनी चाहिए।
नहीं, मानता हूँ कि अभी टीचर कुछ कम हैं, ये तो सत्यता है, लेकिन आपने इतना देखा होगा जब से सरकार बनी प्राइमरी एजुकेशन की ओर बहुत ध्यान दिया है। प्राइमरी एजुकेशन का बजट भी ज़्यादा है। पहले बच्चे अगर वहाँ जो कपड़े भी उनको मिला करते थे तो अगर आप उसको देखते खाकी स्कर्ट और खाकी शर्ट बड़ा ख़राब। हमारी सरकार ने बच्चों को अच्छे कपड़े मिले, कॉन्वेंट एजुकेटेड बच्चे जैसे कॉन्वेंट स्कूल के बच्चे पहनते हैं उस तरह के कपड़े मिले, जूते मोजे मिले, बैग मिले, किताबें मिलें और अब स्वेटर मिले, तो उसकी ओर ध्यान दिया है। और शिक्षा पर भी लगातार हम लोग, सरकार भी, प्रशासन भी, जो उनके कर्मचारी अधिकारी हैं वो, और मैं अपनी विधानसभा की बता रहा हूँ, कल भी मैं विधानसभा में था और मैं खुद चार स्कूलों पर गया। क्या कमी है कि शौचालय का है, शौचालय है लेकिन उसका ताला लगा रखा है, कहीं पर कुछ मिला, एक प्रधानाचार्य जी के हस्ताक्षर थे लेकिन वो गायब थे, वहाँ से हस्ताक्षर उनके हो रहे थे। तो हम लोगों ने उन चीज़ों को मैं खुद भी देखता हूँ जाके स्कूलों में, तब तर, लगातार जाता हूँ। फिर हम खुद भी सहयोग करते हैं सरकार के अतिरिक्त, हम अपनी निधि से भी कहीं आवश्यकता हैंडपम्प की है, कहीं आवश्यकता समरसेबल की है, कहीं थोड़ी सी अगर सड़क बन जाए तो ठीक हो जाएगा स्कूल, तो वो है। और हम लोग खुद प्रयास करते हैं कि टीचर समय से औचक निरीक्षण, वो लोग जो उनके अधिकारी करते होंगे, लेकिन मैं तो स्वयं भी औचक निरीक्षण करता हूँ और देखता हूँ कि वहाँ बच्चे ठीक शिक्षा मिल रही है। कल मैं एक आंगनबाड़ी पे गया, एक बजे आंगनबाड़ी का समय है बंद होने का, ग्यारह बज के छप्पन मिनट हो रहे थे, वो उसकी जो हेड थी वो जा रही थी और वो मेरे को देख के एकदम ताला खोला और सहायिका कहाँ है कि सहायिका आई नहीं है। मैंने कि उनका एप्लीकेशन तो आई होगी छुट्टी के लिए, वो भी नहीं आई है, लेकिन थोड़ा सा समय लग रहा है। पर मुझे लगता है सरकार की मंशा अच्छी है और जनप्रतिनिधि भी पूरा प्रयास कर रहे हैं कि कैसे ये ठीक हो। तो उस ओर शिक्षा की ओर विशेष ध्यान है और हम लोग बच्चों को समय समय टीचर को भी और बच्चों को भी, और जो हायर एजुकेशन के लिए जब बच्चे जाते हैं उसमें भी सरकारी विद्यालय बने। मैंने खुद भी परसों माननीय मुख्यमंत्री जी से मेरी हम लोग की विधायकों की आगरा लोकसभा की मुलाकात थी, तो कन्याओं के लिए दो विद्यालय हमने मांगे हैं कि मेरा हमेशा मानना है कि बच्चों की शिक्षा पे अच्छा ध्यान देना चाहिए और बेटे की पे देना चाहिए, पर बेटी की पे और ज़्यादा देना चाहिए, क्योंकि बेटा तो एक ही घर के नाम को रोशन करेगा और बेटी दो दो घर के नाम को रोशन करती है। तो मैं मेरा प्रयास रहता है कि बेटियों को कितना ज़्यादा हम लोग सहयोग कर सकें। तो मुख्यमंत्री ने आश्वस्त भी किया है कि निश्चित रूप से हम लोग उसके सर्वे जानकारी करा के वहाँ से ज़मीन की उपलब्धता है और हम वहाँ विद्यालय देंगे। तो शिक्षा की ओर विशेष ध्यान सरकार दे रही है।
इस समय स्वच्छ भारत अभियान भी चल रहा है, प्रधानमंत्री आवास योजना भी चल रही है। इसके लिए ग्राम पंचायतों में रेता और बालू की जरूरत पड़ती है। कई बार हमें ग्राम प्रधानों ने बताया कि इसके लिए कई बार जब रेता बालू आता है तो पुलिस पकड़ लेती है, खनन का माल है। तो क्या इसकी कोई ठोस व्यवस्था सरकार करेगी?
नहीं नहीं, बिल्कुल करेगी। मेरा एक मानना है और मैं ये नहीं कि अपने मुंह से अपनी बात कह रहा हूँ, मेरे यहाँ खनन माफिया काम करा करता था और उसने 40-40 फुट जहाँ पर कभी भी मिट्टी का पट्टा नहीं हुआ था उसने वहाँ कर दिया था। एक छोटा मिनी स्टेडियम बन जाए इतना वहाँ हो चुका था पिछली सरकारों के समय पर। आगे अखबारों में भी छपा, मैं स्वयं गया, मैंने स्वयं छापा मारा, उसके भंडारण पर मारा। अगले दिन लेकिन उसको सूचना पता पड़ गई कि यहाँ गए तो कल जहाँ कर रहे हैं वहाँ भी आ सकते हैं। वो सामान लेके भाग गया और आज वो अवैध रूप से जो खनन होता था वो बंद हुआ है। हमारा कहना ये है कि पट्टा लीजिए, सरकार को राजस्व दीजिए, ईमानदारी से काम करिए, कोई कमी नहीं है, लेकिन कमाई थोड़ी ना हो, मेरी कमाई बहुत ज़्यादा हो जाए। इसलिए ये माफिया करते क्या है कि अवैध रूप से काम करने का प्रयास करते हैं। तो हम लोग का ये सरकार की भी मंशा है, नई नीति आई है, पट्टे पिछली बार की तुलना में ज़्यादा उठ रहे हैं, तो आप पट्टा लीजिए और जो सरकार को राजस्व देना है वो राजस्व को दीजिए, फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी और धीरे धीरे आपको लगेगा कि ये जो समस्या है दूर हो जाएगी। क्योंकि भ्रष्टाचार पर जीरो परसेंट टॉलरेंस सरकार की मंशा है और जब जीरो परसेंट टॉलरेंस है भ्रष्टाचार पर तो ऐसे जो माफिया हैं इन पर नकेल कसनी ही पड़ेगी।
अच्छा विधायक जी, जैसे गाँव की अगर हम बात करते हैं तो पूरा टोटल मामला ब्लॉक पे आ जाता है। ब्लॉक जो होता है वो पूरे उसका ग्राम पंचायत का सबसे मेन जगह वही है, वहीं से सारे काम होते हैं। आज के समय में स्थिति यह है कि एक सचिव के पास में दस दस बारह बारह गाँवों का चार्ज है और प्रधान जी सचिव को ढूंढते हैं। क्या सचिव की नियुक्ति के संबंध में भी?
हाँ, ये सरकार इस बारे में बहुत ध्यान दे रही है और जल्दी जो पंचायत के सेक्रेटरी मिलेंगे। और अभी भी हम लोगों ने यही कहा है कि प्रधान जी को सचिव को नहीं ढूंढना पड़े। अभी भी जो सचिव हैं, तीन गांव चार गांव किसी किसी पे होंगे तो वो स्वयं जाएं और वहां जाके मिलके दोनों लोग काम करें। तो ये कमी है जो आपने कहा, ये सत्यता है, लेकिन जल्दी ये कमी दूर होने जा रही है। कई टीचर्स की कमी को दूर करने का प्रयास सरकार कर रही है। डॉक्टर्स की जो कमी है उस पर अभी लगभग ढाई हज़ार नई भर्ती हो रही है। तो जो कमियां हैं पिछले समय की, अब समय लगता है थोड़ा सा, एक वर्ष के अंदर, और हम लोग तो अपना एक वर्ष के बाद पूरा रिपोर्ट कार्ड देने वाले हैं कि हमने किया क्या, विधायक ने क्या किया, हमारी सरकार ने क्या किया। तो डॉक्टर्स की कमी दूर होगी, टीचर्स की कमी दूर होगी, सेक्रेटरी कमी होगी, अभी वीडियो की भी कमी है, तो वो कमियां दूर कर रही हो रही हैं। जल्दी उस पर आपको सकारात्मक परिणाम दिखाई देंगे।
अच्छा, चौदहवां वित्त आया, लेकिन ब्लॉकों में चौदहवें वित्त के काम को अपडेट करने के लिए अभी नियुक्तियां नहीं हो पाई हैं, जिसकी वजह से भी कहीं ना कहीं विकास कार्यों में कोई ना कोई रुकावट आ रही
नहीं, विकास कार्यों में रुकावट के कई कारण हैं। अभी माननीय मोदी जी की मंशा, योगी जी की मंशा एकदम स्वच्छ प्रशासन देने की, स्वच्छ शासन देने की है। मानसिकता बदलते बदलते अधिकारी कर्मचारियों को थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन बदल रहा है, बहुत कुछ बदल रहा है। और मैं तो कहता हूँ, जब मैं विधायक बना तो पहली बार मेरे पत्रकार मित्रों ने मुझसे पूछा तो मैंने कहा मैं यहाँ से सेवक के रूप में जा रहा हूँ, और जब मैं सेवक हूँ तो चाहे डीएम हो, कमिश्नर हो और बड़े अधिकारी हों, किसी विभाग के अधिकारी कर्मचारी हों, सबको सेवक के रूप में काम करना पड़ेगा। पैसा कोई मांगे, भ्रष्टाचार कोई करे, आप बताइए, अगर आ, या तो फिर भ्रष्टाचार करने लायक बचेगा ही नहीं वो, और अगर ले भी लिया हो तो वापस लौटेगा। तो मंशा साफ होनी चाहिए और संकल्प दृढ़ होना चाहिए। तो इन्हीं व्यवस्थाओं में भी बहुत अच्छा काम सरकार हमारी कर रही है।
है। गांव में आजकल जो राजनीति चलती है, स्थानीय राजनीति, वो ग्राम प्रधान सरपंच वगैरह की राजनीति होती है, इसमें शिकायत का दौर चलता है। अब कहा यह जाता है कि कानूनन दस रुपए के स्टाम्प पे या शपथ पत्र पे शिकायत की जाए।
ना, शिकायत स्टाम्प पे करिए या कागज पे भी करिए, अगर शिकायत सही होगी तो उस पर कार्रवाई होगी। हमारे मैंने खुद कई जगह पता पड़ा कि पीली ईंट लगा दी, पीला ईंट जो बोलते हैं वो लगा दी। सीडीओ आगरा को कहा, उन्होंने जांच कराई, उसमें वो ईंटें पकड़ी गई। तो ऐसा नहीं है कि कार्रवाई नहीं हो रही है।
ये कभी पार्टी बंदी के आधार पर शिकायतें, वो तो अलग विषय हो जाता है, लेकिन कहीं भी कमी हो, सरकार की मंशा है कि कहीं भी कोई कमी दिखाई दे तो उसके बारे में जनता सूचित करे। कोई व्यक्ति भी सूचना कर सकता है, विधायक को कर सकता है, अधिकारियों को कर सकता है। लगता है अधिकारी टालम टोल कर रहा है तो विधायक को करे, तो उसमें निश्चित रूप से कार्रवाई होगी। और अब जो एक मंशा थी, लोग हम लोग से आशा ज़्यादा रखते हैं, उसका एक कारण है कि बीजेपी के प्रति विश्वास ये कि बीजेपी अच्छा करेगी। अन्य जो दल थे उनके बारे में लोग जानते थे कि ये तो ऐसे ही है। तो मंदिर का महंत और कोई कसाई, इससे आप तुलना कर लीजिए कि लोगों ने माना कि भाजपा मंदिर का महंत है, तो ये ज़्यादा आशा हमसे पाली है। तो उस आशा को, और आप देखते होंगे मुख्यमंत्री जी को भी, प्रधानमंत्री जी को, जो चार घंटे भी नींद ना लेते हों, वो केवल केवल सोचते हों कि कैसे जनता का भला हो, कैसे देश की हम लोग सेवा कर सकें। तो आप देखते जाइए, जो साठ वर्ष का कुशासन उत्तर प्रदेश में पंद्रह वर्ष का जो कुशासन था, वो बहुत जल्द दूर हो रहा है और उसमें आपको अंतर भी दिख रहा होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि अभी हम लोग शत प्रतिशत सफल हो गए, लेकिन जब आप नंबर देने बैठेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ, कुछ परिवर्तन आया है।
विधायक जी, हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे या आपके जरिए ये कहलवाना चाहेंगे, अपनी विधानसभा में आपने जो कार्य किए हैं उस संबंध में।
देखिए, हमने अपनी विधानसभा में विधायक बनने के बाद टीटीएसपी की टंकियां लगती थी। पुरानी सरकारों की अनेकों टंकियां ऐसी थी जो लगी और चली ही नहीं। तो हम लोगों ने पचास दस हज़ार लीटर की टंकी, उसके लिए बीस का पैसा आ गया और वो लग गई है। शेष पैसा भी अब मुक्त होगा, करेंगे। मेरे क्षेत्र में पानी की बहुत समस्या है। गंगा जल आगरा में आने वाला है। परसों भी मुख्यमंत्री जी को मैंने यही कहा कि जो कुछ लाइनें रह गई हैं उसको भी ठीक करा दीजिए। हमने प्रयास किया कि जो लाइनें खराब थी वो ठीक हों, जो जर्जर थी वो ठीक हो और नई लाइन पड़े, वो, वो उसमें प्रयास हुआ और उसमें सफल भी हुए। ग्रामीण क्षेत्र के अंदर अनेक समस्या ऐसी हैं कि कड़ुआ पानी है, खारी पानी है, दो दो किलोमीटर तक पानी नहीं है। वो भी प्रस्ताव बन के एक पीपरिया योजना है, उसका प्रस्ताव आ चुका और जल्दी उस पर पैसा मुक्त होने वाला है। पुरानी योजना एक पड़ी हुई थी सेमरा योजना के नाम से, जो तीन गांव में ओवरहेड टैंक लगे थे बड़े बड़े, तो उसमें कई गांव प्रभावित होते थे, वो भी अधूरी पड़ी थी, उसको जल्दी शुरू होने जा रही है। एक नया बिजली का सब स्टेशन बनना है। जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जीवन ज्योति योजना में काम हो रहा है वो तो केंद्र सरकार का हो ही रहा है, एक एक विधानसभा में पचास पचास करोड़ का होगा। लेकिन यहाँ नया ट्रांसफार्मर लगे, नगरीय क्षेत्र भी जो हमारे यहाँ है, ट्रांसफार्मर की क्षमता वृद्धि हो, सड़कों का जाल बिछे, चाहे वो पीडब्ल्यूडी करे, मंडी के माध्यम से, जिला पंचायत के माध्यम से, और आगरा नगरी जो क्षेत्र आता है उसमें भी लगभग 10 करोड़ का, 8-10 करोड़ रुपए का काम नगर निगम के माध्यम से हम लोगों ने कराया है। कुछ काम हो चुका है, कुछ के टेंडर हो चुके हैं, कुछ टेंडर की प्रक्रिया में पास हो गए और टेंडर की प्रक्रिया में जाने वाले हैं। उसके साथ ही साथ जो सबसे बड़ा मैं आलू उत्तर प्रदेश में, अगर मैं कहता हूँ देश में अगर सबसे ज़्यादा कहीं आलू उत्पादन होता है तो वो एत्मादपुर विधानसभा, वो भी एत्मादपुर में और वो भी उस खंदौली ब्लॉक में। तो मैं बहुत दिन से प्रयासरत हूँ, मुख्यमंत्री ने उस प्रस्ताव को केंद्र को भी भेजा है आलू प्रोसेसिंग केंद्र का। अगर वो लगता है तो निश्चित रूप से जो किसान की परेशानी हो, केवल हमारे जनपद के नहीं, आसपास के जनपद की वो परेशानियां दूर होंगी। तो हम लोगों का प्रयास ये है कि कैसे हम लोग अच्छा, अभी कन्या विद्यालय के बारे में बताया, तीन पशु चिकित्सालय नए, मतलब जो ज़मीनें उनकी जो बिल्डिंगें समाप्त हो चुकी थी, तीन पशु चिकित्सालय अभी नए हमारे यहाँ मिल गए हैं। पैंतालीस पैंतालीस लाख रुपए से सवा करोड़ रुपए से तीन स्थान पर बरहन, एत्मादपुर और खंदौली में वो बनने जा रहा है। तो अनेकों ऐसी योजना हैं। साथ ही साथ अपनी निधि का तो हम लोग काम करते ही हैं, अपनी निधि के अलावा भी अन्य मदों से कभी किसी प्राइवेट संस्था से भी आग्रह करते हैं कि कुछ काम हमारे विधानसभा क्षेत्र में करें, तो हम लोग वो कराते हैं। लगभग लगभग 40 करोड़ से ऊपर, 50 करोड़ के ऊपर मेरी विधानसभा में काम हो रहा है। अभी एक सड़क विधायक बनने के बाद हमने प्रधानमंत्री सड़क योजना में बनी है, लगभग 6 किलोमीटर की वो सड़क है। अभी पंद्रह किलोमीटर की एक खंदौली से लेकर और आंवलखेड़ा जो आचार्य श्रीराम शर्मा जी की जन्मस्थली है, वहाँ तक सड़क का निर्माण हुआ है। गांव के अंदर जो गांव को जोड़ने वाले संपर्क मार्ग हैं वो हम लोग बनवा रहे हैं, जो जर्जर हैं, अभी कुछ कच्चे हैं, उसको भी हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को कहा है कि इन कच्चे मार्गों को भी हमारे को ठीक करा दें। कुछ शमशान घाट जो अच्छी स्थिति में नहीं है तो उनको देने की भी बात सरकार ने करी है और वो जल्द ही बनने जा रहे हैं। मैंने भी प्रस्ताव भेजा है, अपने पंचायत राज मंत्री जी ने कहा कि अगले बजट में हम उसको निश्चित रूप से कर देंगे। बस नहीं रुका करती थी एत्मादपुर पे, तो वहाँ एक छोटा बस स्टॉप बनवाया और उसमें अब बसें वहाँ रुकना शुरू हुई हैं। ऐसे ही खंदौली पर, उसमें भी बस को रुकने किसी की वहाँ नियुक्ति नहीं थी किसी व्यक्ति की, तो वो कि बसें कैसे रुकें। और मेरी जो विधानसभा है वो दोनों एक्सप्रेसवे हमारी विधानसभा से, चाहे लखनऊ का एक्सप्रेसवे हो चाहे दिल्ली का हो, वो शुरुआत वहीं से होती है हमारी विधानसभा से। तो प्रयास है सड़क, पानी, बिजली, इस तीन पे मुख्य रूप से प्रयास है। शिक्षा पर प्रयास है कि अच्छे विद्यालय बने। मैं खुद भी विद्यालय के जो प्राइवेट विद्यालय उनको प्रेरित करता हूँ। एक विद्यालय में मैंने कहा कि बेटियों को फ्री में आप ड्रेस दो, उन्होंने मेरी उस बात को माना। एक विद्यालय को और आग्रह किया, जिन बच्चों के माता पिता नहीं हैं उनकी वो फीस नहीं लेते, और अगर एक जना नहीं है तो फिर आधी फीस लेते हैं। तो ऐसे भी समाज के अनेक माध्यमों से हम लोग उस काम को कराने का प्रयास कर रहे हैं। पंचायत के माध्यम से कर रहे हैं, जिला पंचायत के माध्यम से कर रहे हैं, और जो विकास की योजना विकास भवन से चलती है। बल्कि एक काम और हम लोगों ने किया है कि जगह जगह अधिकारियों को लेके जनता की समस्या सुनना। अधिकारी वहाँ बैठेंगे, तत्काल वहीं निस्तारण होगा कुछ समस्याओं का जो, और वो कंप्यूटर वगैरह सब लेके बैठते हैं, तो जो कुछ समस्या होती है, चाहे वो राशन कार्ड से संबंधित हो, चाहे आधार कार्ड से संबंधित हो, चाहे अन्य किसी तरह की वृद्धा पेंशन के हो, दिव्यांग पेंशन की हो, तो उन समस्याओं को भी वहीं हम लोग सुलझाने के प्रयास करते हैं कि हम जनता को वहीं पर उस समस्या का निस्तारण कर सकें। तो सरकार आपके द्वार ये प्रयास है कि जनता को विधायक के घर वहाँ ना जाना पड़े, हम लोग खुद ही अधिकारियों को लेके वहाँ पहुँचते हैं और उनसे करते हैं। तो आप देखेंगे कि अनेक सड़कें बनी हैं, जाल बड़ा बना है। पीडब्ल्यूडी की कुछ सड़कें थी और उसके अलावा भी जो गांव के अंदर की सड़कें होती हैं उसको पीडब्ल्यूडी कहता है कि इसको नहीं है, इसमें नाली नहीं है, इसमें ये नहीं है, उसको भी ऐसी अनेकों सड़कों को पैसा मुक्त हो गया है और वो काम लगने वाला है। मुझे लगता है लगभग सैकड़ों किलोमीटर सड़क तो अब तक बन गई होगी विधानसभा में, अगर आप देखेंगे तो। तो हम लोग और जो प्रशासनिक लोग हैं मिलके चाहते हैं कि अच्छा, क्योंकि अभी एक मांग और है हम लोग की, आचार्य श्री ओम शर्मा जी की जन्मस्थली गायत्री परिवार के वो हाँ संस्थापक हैं, तो वहाँ उसका भी आंवल खेड़ा गांव का भी हम लोग डेवलपमेंट करा रहे हैं। रेलवे की एक सुविधा और अच्छी मिल जाए हमें भरैन स्टेशन में, उसके लिए प्रयास रहते हैं। बाजारी क्षेत्र में लाइट जो सोलर वाली लाइट है वो हमारे यहाँ जो भी बाजार है उसमें मैंने नेडा के माध्यम से वो लाइटें लगवाई हैं, तो बाजार रात में भी दमकता रहे, चमकता रहे, क्योंकि छोटे छोटे गांव भी बड़े बड़े बाजार हो जाते हैं, तो हर बाजार क्षेत्र में वो भी काम हो रहा है। तो सीवर की जो समस्या है, सीवर की लाइनें दुरुस्त हो रही हैं, पानी की पाइपलाइन पड़ रही हैं, और अभी गैस जो अभी मेरा क्षेत्र ऐसा है तो बिल्कुल बॉर्डर का क्षेत्र है, शहर के बॉर्डर का, उसका देहात का, तो ग्रीन गैस वगैरह की लाइन भी अब वहाँ पहुँच रही है कि जनता को सुविधा मिल सके। नया
विधायक जी, ये आलू का आपका क्षेत्र आता है और समाजवादी पार्टी आलू को लेके आंदोलन कर रही है, इस आंदोलन को कैसे लेते हैं आप?
समाजवादी पार्टी के लोग तो ड्रामा करते हैं, तो अभी तक सरकार थी कभी कुछ नहीं किया, लेकिन अभी सत्यता ये है कि एक क्विंटल आलू पर उसकी लागत खेत तक सात सौ रुपये आती है। मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी को एक एक पॉइंट दिया है, कितनी खाद का, कितना इसका, कितना बीज का, सब वो है। तो प्रयास है कि ग्यारह सौ रुपये की मांग करी है कि ग्यारह सौ रुपये उसका मूल्य घोषित करें। और लेकिन मेरा मानना है कि स्थायी हल जो है वो आलू आधारित उद्योग लगेगा, उसके बाद ही होने वाला है। अभी मंडी ख़त्म करी सरकार ने आलू पैसे, अभी सब्सिडी दी परवन पे, तो हमने आग्रह किया है कि परवन की जगह अगर भाड़ा कोल्ड के भाड़े पे देंगे तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि परवन क्या होता है कि व्यापारी ज़्यादा करता है, हम व्यापारी के भी विरोधी नहीं, उसको मिलना चाहिए। तो कोल्ड पर सब्सिडी मिल जाए और आलू का समर्थन मूल्य ग्यारह सौ हो जाए, साथ ही साथ एक आलू प्रोसेसिंग केंद्र लग जाए। मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि अस्सी पचासी एकड़ जगह की आवश्यकता होगी, तो हमने कहा सरकार के लिए और क्या, तो हम लोग उसको भी जगह भी उपलब्ध कराएंगे। अभी एक नया अभियान हम लोग और छेड़ने वाले हैं कि आलू के साथ में अभी एक समस्या ग्रामीण क्षेत्र में गायों की है जो फसल को नष्ट करती है। मेरी विधानसभा आलू आधारित है, अस्सी परसेंट आलू होता है, आलू फिर भी कम खराब होता है, लेकिन गेहूं और सरसों पे ज़्यादा उसका नुकसान होता है। तो हम लोग देख रहे हैं कि कहीं ऐसा गौचर स्थान बनाएंगे और उस गौचर स्थान में उन्हीं गांव के लोगों से एक न्याय पंचायत पे किया जिनकी फसलें ज़्यादा खराब कर देती थी, तो चारे की व्यवस्था भी वही लोग करें। माना मेरा बीस हज़ार की तो फसल ख़त्म कर दी, पर मैं केवल पाँच हज़ार रुपये दे दूँ तो उससे कम से कम बचूंगा। तो वो गाय के उधर एक सी खाई सी बनाई जाती है, उसमें रहती है उनकी सेवा। असली काम उसमें चारे की व्यवस्था करना है, तो वो प्रयास भी हम लोग कर रहे हैं। अभी कुछ जिलों में ऐसे काम हुए हैं, तो प्रयास है कि कैसे लोगों को अधिक से अधिक सुविधा दी सके, वो प्रयास चल।
अब बजट सत्र चल रहा है, वो मतलब विधानसभा का सत्र चल रहा है, तो गांव के लिए भारतीय जनता पार्टी अपनी तरफ से ऐसी कौन सी योजना रखेगी जिससे गांव, गरीब और किसान को फायदा हो?
नहीं, मैंने बताया ना कि मैं तो आलू के क्षेत्र से आया हूँ, तो मेरा तो पहला, अब से नहीं, मैं विधायक नहीं बना था तब से भी यही प्रयास करता हूँ कि यहाँ आलू प्रोसेसिंग केंद्र लग जाए। ये एक बहुत बड़ी समस्या और है जो अभी दूर हुई है। पहले ये जो ब्लॉक थे वो डार्क थे, तो वो नए ट्यूबवेल के कनेक्शन जो सस्ते दर पे वो होते नहीं थे। पानी तो आदमी लेता था कहीं ना कहीं से, लेकिन हमारी सरकार ने उसको खोलने का काम किया है। तो आ, पानी की सुविधा मिले। मैं आपको सिंचाई का बता रहा हूँ, 25-25 वर्षों से जहाँ पर नहर में और बम्बों में पानी नहीं आया था, वहाँ इस बार उन जगहों पे मेरी विधानसभा में पानी पहुँचा और अन्य विधानसभाओं में पहुँचा हुआ कि जहाँ 25 वर्षों से कभी पानी नहीं आया था। सिंचाई की साधन अच्छा हो, बिजली बहुत अच्छी आ रही है, पर्याप्त बिजली मिल रही है, किसान अब खुशहाल है। बिजली मिले, उसके उपज का उचित मूल्य मिले। आपने देखा होगा जब सरकार केंद्र में कांग्रेस की थी तो जब व्यक्ति जाता था सोसाइटी पे खाद लेने तो उसको लाठी मिलती थी। एक घटना नहीं है कि कहीं किसान को दिक्कत आई हो, आराम से खाद मिल रही है। हम लोग मिट्टी का परीक्षण कराने की योजना है, जहां हमारी सरकार थी, केंद्र सरकार की योजना थी, वहां हो गया। उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव ने होने ही नहीं दिया कि कहीं क्रेडिट उनको बीजेपी को मिलेगा। वो भी कर रहे हैं कि आवश्यकता नहीं है, ढाई एकड़ पे एक स्थान का परीक्षण होता है मिट्टी का, तो वहाँ हमको आवश्यकता है ही नहीं यूरिया डालने की, फिर भी हम डाल रहे हैं। किसान की लागत कम हो, जो दुगना मूल्य करने की बात है, अगर उत्पादन बढ़ेगा उससे नहीं होगा, लागत कम होनी चाहिए खेती की, तब उसकी आय दुगनी होगी। तो कैसे लागत कम हो, उसमें हम लोग ज़्यादा उत्पादन करें, ये प्रयास सरकार की ओर से चल रहा है। तो किसान की, किसान सरकार की आपने देखा हुआ, पहले हम लोग भी देखते थे किसान मायूस बजट आता था, केंद्र सरकार का बजट आया, किसान मायूस, किसान की चिंता नहीं। लेकिन अब की बार केंद्र का ही बजट जो आया है, किसान की चिंता की है। कितनी बड़ी डेढ़ गुना उसकी लागत से डेढ़ गुना मूल्य की बात है, अगर वो पूरी होने जा रही है और वो पूरी होगी तो अब स्वास्थ्य बीमा है, केंद्र सरकार की तमाम घोषणाओं का जो क्रियान्वयन होता है वो तो प्रदेश की सरकार ही करती है, और योगी जी की नीयत साफ है तो उनका क्रियान्वयन भी अच्छा हो, वो भी हम लोग काम करेंगे। गांव के अंदर अच्छी सड़क हो, अच्छी नाली हो, जल भराव ना हो, पीएससी सीएससी पर डॉक्टर आए, मैं स्वयं छापा मारता हूँ अनेकों बार, तो मंडी पे छापा मारता हूँ मैं कि किसान के परेशान तो नहीं है, तो डॉक्टर्स उपलब्ध हों, स्वास्थ्य शिक्षा इस पे हम लोग ध्यान दे रहे हैं। और गांव के अंदर भी जो सड़कें हैं वो भी अच्छी बने, अपनी निधि से बनाएं, प्रधानों को तमाम पैसा मिलता है, ब्लॉक को अच्छा पैसा आता है, सब लोग मिलके पूरा पैसा वहाँ लगाएं और अच्छा हम लोग एक वातावरण को शुद्ध दे सकें। बच्चों के लिए पढ़ाई के लिए भी हम लोग प्रयास है, हमने कुछ टीचर से भी बात करी है कि वो उनको निःशुल्क, कहीं वो नौकरी करते होंगे, लेकिन शाम के समय अपने गांव के बच्चों को मैं एक घंटा या दो घंटा पढ़ाऊंगा, तो ऐसे बच्चों की नींव और ज़्यादा मजबूत होगी। तो उसको भी हम लोग प्रयास कर रहे हैं। हर सरकार से तो बहुत कुछ काम होता ही है, लेकिन व्यक्तियों की सहभागिता से भी काम हो, तो इसके लिए हम लोग का प्रयास है और उसमें हम लोग सफल भी हो रहे हैं।
कल्याण सिंह जी जब मुख्यमंत्री थे उत्तर प्रदेश के तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था बानवे तिरानवे में, कि जिसमें गांव को पूरा गणराज्य बनाने की बात की गई थी, लेकिन वो आज तक अधिकार ग्राम पंचायतों को या ग्राम पंचायत के प्रतिनिधियों को नहीं मिल पाए।
नहीं, बहुत बहुत मिले हैं, बहुत मिले हैं। अब वो एक तरह से उसको सचिवालय तो नहीं कहेंगे, गांव में पंचायत घर, हाँ हाँ वो है, वहाँ वाईफाई की भी सुविधा होने जाएगी, वहाँ लैपटॉप कंप्यूटर की व्यवस्था हो।
मिनी सचिवालय की मांग
अभी तमाम ऐसी ग्राम सभाएं जो अभी बनी हैं उसमें ये व्यवस्थाएं नहीं हैं। तो अभी भी मैं जिस समिति का मेंबर हूँ प्राकलन का, उसमें भी जो अधिकारी आए थे उनको कहा गया है कि भाई वहाँ आप व्यवस्था करिए कि वहाँ स्कूल भी नहीं है, आप जैसे मतदान भी होगा तो उसको दूसरे गांव, दूर के गांव जाना पड़ेगा, तो इसलिए वहाँ पंचायत घर की व्यवस्था हो, वहाँ सेक्रेटरी बैठे, वहाँ स्टाफ बैठे, प्रधान जी भी वहाँ बैठे और जनता की समस्या को दूर करें। पैसा प्रधानों को बहुत ठीक ठाक अच्छा मिलता है, खूब बढ़िया पैसा मिलता है। ऐसे ऐसे प्रधान हैं जो हमारी निधि से ज़्यादा पैसा उन गाँव को दो दो करोड़ रुपया उनको आता है सालाना। तो पर्याप्त केंद्र सरकार की मंशा, प्रदेश सरकार की मंशा गांव को मजबूत करना है, इसलिए कहीं पैसे की कोई दिक्कत नहीं है।
अखिल भारतीय प्रधान संगठन कहता है कि गांव के विकास के लिए पूरा पैसा नहीं आ पा रहा।
अब कहने वाले तो देखिए कहीं किस मानसिकता के व्यक्ति बैठे हैं उस संगठन में। आप अब हम कितना भी अच्छा करें, अगर विपक्ष कहेगा कि नहीं नहीं ये अच्छा हो रहा है, सपा और बसपा कांग्रेस कहेगी, तो फिर वो काय का विपक्ष रहेंगे। अच्छे कामों में भी उनको टांग अड़ाना। देखिए हेल्थ बीमा जो कितना बड़ा, मैं मोदी जी का एक बहुत पहले भाषण सुना था जब प्रधानमंत्री बने थे या उसे, उन्होंने कहा था कि विदेशों में आ, सरकार चिंता करती है स्वास्थ्य की, और ये अगर हो देश में तो कितना अच्छा हो। तो सपना था, हम लोग भी सोचते थे कि बड़ा काम है, लेकिन उसको करने का काम किया मोदी जी ने। तो काम अच्छे, आप देखिए इतने बड़े समय के अंदर, अभी हम लोग भी दस महीने ग्यारह महीने लगभग विधायकों को हो गए, कहीं आपको सरकार का एक कहीं घोटाला, कहीं एक आ, मंत्री का, विधायक का, किसी का कि कोई किसी ने गलत काम किया हो, तो यही केंद्र सरकार लगभग चार वर्ष पूरे कर रही है, तो वहाँ कभी संतरी से लेके और मंत्री और किसी पे किसी पे नहीं ऐसा। तो ये कोई कमी नहीं है कि विदेशों के अंदर भारत की जो छवि थी पहले, भ्रष्टाचार देश में होता है, उस छवि को सुधारने का काम प्रधानमंत्री जी ने किया है। और काफ़ी अच्छा मैं देखता हूँ मैसेज आता है केंद्र सरकार का कोई अधिकारी कर्मचारी आपसे पैसा मांगे तो सीबीआई के इस नंबर पर फ़ोन कीजिए। तो ये, ये पारदर्शिता है, ये जनता को उसके अधिकार देने की बात है। और प्रधान संगठन अब क्या कहता है, प्रधानों को भी अपना जो उनको जिम्मेदारी दी है उसको पूर्ण करना चाहिए। सरकार उनके साथ है, उनका सहयोग कर रही है, ग्राम की पंचायतें मजबूत हों, उस पर पूरा सरकार का फोकस है।
विधायक जी, आम जनता मतलब ग्रामीण लोगों के लिए आपकी तरफ से कोई संदेश?
नहीं, मैं तो यही कहना चाहता हूँ ग्रामीण जनता को कि सबसे पहले तो बच्चों की शिक्षा पे वो लोग ध्यान दें, स्वच्छता में सहयोग करें। मैं खुद कल गया कि उन शौचालयों को साफ करा के आया, विद्यालय वाले मैं खुद खड़े होकर साफ कराए। तो हम लोग बच्चों की शिक्षा और स्वच्छता और स्वास्थ्य पर ध्यान देना चाहिए। जब स्वच्छ रहेंगे तो स्वास्थ्य की समस्याएं भी कम आएंगी, डॉक्टर का खर्चा भी कम हो जाएगा, तो उस पर ध्यान देना चाहिए। और कहीं आपको लगता है ग्रामीण क्षेत्र की जनता को भी, जिस भी क्षेत्र के वो लोग हों, उनको लगता है ये कमी है, ये काम में या काम अच्छा नहीं हो रहा है, तत्काल संबंधित लोगों को सूचित करना चाहिए कि ये विकास का काम हो रहा है, ये अच्छा नहीं हो रहा है, इसमें कहीं कमी। कोई अगर उनसे पैसा मांगता है तो वो तत्काल शिकायत करें, अपने जनप्रतिनिधि को करें, वहाँ के जिलाधिकारी को करें कि अमुक व्यक्ति पैसा मांग रहा है, तो उससे भ्रष्टाचार रुकेगा। और मनोयोग से देश को हमको सबको मिलकर बड़ा बनाना है। कोई केवल ये कहें कि विधायक, सांसद, मंत्री, मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री जी करेंगे, जब स्वयं करेंगे, प्रधानमंत्री प्रेरणा ही तो देते हैं कि स्वच्छ भारत की, तो प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा से ही तो लोग लगते हैं, उसमें कितनी बड़ी संख्या में लोग लगते हैं, तो उस पर ध्यान देना चाहिए। आपसी वाद विवाद से छोटी छोटी बातों पर झगड़े ना हो। गांव के अंदर कभी कभी छोटी छोटी बातों पर झगड़े होते हैं, उन झगड़ों को दूर करना चाहिए। और मेरा गांव सबसे आगे कैसे निकले, हर व्यक्ति के अंदर ये मन होना चाहिए। हम लोग आश्रित केवल अधिकारी कर्मचारियों पे ना हो। तो जैसे अब गांव में सफाई कर्मचारी हैं, कम होते हैं तो उतना काम नहीं हो पाता, तो हम स्वयं करेंगे ना सफाई। मैंने कुछ गांव ऐसे देखे कि वहाँ के लोग स्वयं सफाई करते हैं और वो बहुत ही स्वच्छ गांव रहते हैं। मेरा स्वयं का गांव भी उसमें से ऐसा है। तो यही है कि और आपको किसान के लिए सरकार और युवा के लिए सरकार बहुत रोजगार के अवसर भी उपलब्ध करा रही है। तमाम रोजगार के अवसर हैं, केवल नौकरी ही एक रोजगार नहीं है, नौकरी के अलावा भी तमाम रोजगार के अवसर हैं। आर्थिक रूप से बैंकों के द्वारा सहयोग कर रही है। तो कैसे युवा सुदृढ़ हो, कैसे किसान मजबूत हो, कैसे गांव खुशहाल हो, और तमाम विकास के काम हो रहे हैं। शहर और ग्रामीण की गांव की दूरी मिटे, लोग शहर की ओर भागते हैं, वो शहर की ओर नहीं भागें, वहीं उनकी आवश्यकता का पूर्ण हो तो वहीं रहें। तो ये पूरा प्रयास सरकार की ओर से, उसमें हम लोग सफल भी हो रहे हैं।
तो ये थे आगरा से भारतीय जनता पार्टी के विधायक रामप्रताप सिंह चौहान। इन्होंने एक अच्छी बात बताई जो शायद ग्राम प्रधानों के लिए और सरपंचों के लिए काफी खुश होने की लगती है कि ग्राम पंचायतों का मिनी सचिवालय जल्दी ही इंटरनेट से कनेक्ट हो जाएगा और उनकी समस्याओं का तत्काल निस्तारण भी होगा। अजय प्रताप सिंह, ABPS NEWS, लखनऊ।